घ्लो एवरीवन, वेलकम टू मेर चानल, आज हर कोई परिशान है अपने जीवन की समस्याओं के कारण, इसके चुटकारा पाने के लिए, यानि अपने जीवन की समस्याओं से चुटकारा पाने के लिए, आज सभी लोग मोक्ष की तलाश में भठक रहे हैं, हर एक को कहना है और हरे का कहना है हमें मोक्ष चाहिए जीवन और मरन के चक्र से उपर उठ चाहिए यानि फिर आपका जन नहीं होगा तो जन नहीं होगा तो जित्यू भी नहीं होगी कर्म जाल में भी नहीं फसेंगे इसलिए सबसे आसान रास्ता जो आज सबको दिखलाई पढ़ रहा है वो है मोक्ष लेकिन इस मोक्ष की प्राप्ति क्या इतनी आसानी से होती है क्यों हम एक ऐसा कह रही हूँ आज अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बतलाऊं मेरे एक वीवर का ये कमेंट आया थ कि वो बहुत अधिक इस दुनिया से फेड़ अप हो गया है और उनका मन नहीं लग रहा है किसी भी काम में उनका मन भर गया है वो जीना ही नहीं चाहते हैं वो योग साधना कर रहे हैं और किसी भी तरह से उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो जाए और वो इस दुनिया को आप नहीं है आज आप हर सो में से पचास आदमी को आप लिजिएगा फिफ्टी परसेट लोग यही सोच रहे हैं कि कब दुनिया का अल्थों और कब दुखों से छुटका रहा है लेकिन क्या भगवान ने आपको इस जन्म में भेजा है मुक्ष प्राप्ति के लिए बस फट में लगे यह दुनिया कैसी है जरा देखिय जरा सोचिए कि का की आत्मा के उद्धिश्फ़त वर्मात्मने आपको क्यों भिए निया में ऐसी बहुत सारी अच्छी सीज़ें हैं आज वह और अच्छाइयां भी है अच्छे लोग भी यह हैं यदि आप नहीं जुर पा रहे तो आप जूने की कोशिश तो कीजिए, देखने की कोशिश कीजिए, ये दुनिया कितनी अच्छी है, भगवाने कितनी अच्छी दुनिया की रचना की है, हाँ कुछ दुष्ट आत्माओं ने इस दुनिया में बुराईयों का आतंग फैला कर इस दुनिया को नर्क के समान ब बात बिल्कुल सही है लेकिन उसका भी खात्मा होगा बुरे लोगों को भी दंडित किया जाएगा देर सही सही लेकिन कोई भी बुरा इंसान बिना दंड के बचेगा नहीं इसका लेकिन यह अर्थ कतई नहीं है कि आप अपने जीवन में आने वाली कठिनाईयों से डर जाए सब कुछ छोड़ कर बैठ जाएं और सबसे आसान रास्ता हम सब कुछ छोड़ कर सन्यासी बन जाएं दुनिया छोड़ दें किसी से बात ना करें कुछ शेरिंग ना करें और कैसे मोक्ष मिलेगा इसलिए भटकते हैं ऐसा करने से कभी भी आपको मोक्ष की प्राप्ति नही भगवान ने इस दुनिया में आपको अगर भीजा है तो पहले अपने कर्मों को खत्म कीजिए अगर आपने आपको ही खत्म कर लिया तो मोक्ष की प्राप्ति नहीं बलकि फिर से आपको जन्म लेकर लेना पड़ेगा आप जन्म मरन के चक्कर से नहीं आजाद हो पाएंग कि अगर हमने अपने आपको खत्म कर लिया तो जन्म और मरन के चक्कर से हम निकल लियाएंगे और हमें मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी यानि हम इस दुनिया से जब हम निकल लियाएंगे तो भगवान के पास चले जाएंगे भगवान के पास आत्मा नहीं चले जाती है उसके बाद मरने के बाद हिसाब किताब होता है किसका कितना कर्म बाकी है किसके पाप जादा है किसके पुन्य कम है किसके पुन्य जादा है किसके पाप कम है कौन सी आत्मा अपने कर्म को पूरी तरह भुगत चुकी इस धर्ती पर ये कल्यूग है खत्म होने वाला है तो कल्यूक के खत्म उने पर हर आत्मा का हिसाब किताब जब तक इश्वर के द्वारा नहीं होगा तब तक मुक्ष की प्राप्ति कैसे हो तो बेटर यही है कि अपनी थिंकिंग को थोड़ी सी पॉजिटिव बनाईए आप ऐसे लोगों के साथ रहे जिनके अंदर पॉजिट का जाईयां यादा अगर पाप सुपन्ले बीड़ी अगर राथ तो दिन कि है अगर आतन के तो उस्षे चुटकारा भी ऑगर कहीं दुष्टता है तो कहीं पर शांती भी पृटवर्व स्गाइश आप इन चीजों को जानेंगे नहीं आप किसी कुश बतलाइगे नहीं तो क्यों करना में ज़क्ना रास्ते पर क्यों इतनी जंदी आपको आजादी चाहिए पहले अपने आप करमों को तो भूगत लिजिए कि आपकी आत्मा को मुक्ष मिलेगा किनीए आप आप डिसाइट नहीं करेंगे। हो क्ल करेंगे क्ूशाइए हैं आदिशक्ति शंकर भगवान के संग जुड़े हुए तो उन लोगों को डिसाइट करने दिजिए देवी देवतागंड इश्वर निराकार इश्वर उनको डिसाइट करने दिजिए कि वास्तों में किस आत्मा को मुक्ष की प्राप्ति होनी है सिर्फ चाहने भर से मुक्ष की प्राप्ति नहीं होती है कोशिश कीजिए इस दुनिया में अच्छाईयों को देखने के लिए इस दुनिया को कितना हसीन कितना रंगीन और कितना पवित्र आज भी भगवान ने बना कर रखा हुआ है प्रकृति से जुड़िये आप नहीं ज प्रकृति के साथ जुड़िये आप अपने अंदर एक बहुत ही अच्छी एनर्जी महसूस करें आपको कुछ नहीं करना आपको नहीं बात करने मन है ना किसी के सांग मत बात किजिए किसी के बात सुनिये ही मत खुली हवावें बैखिए गार्डेन में जाईए प्लांटिं कीजिए पौधों से बात कीजिए फूलों से बात कीजिए बैते हुए जहरने से बात कीजिए पहाडों से बात कीजिए सब लोग जवाब देगी आप अपनी आत्मा से खुदी ही जुड़ जाएंगे एक दिन आप लोग इस दुनिया में रहकर भी अच्छे कारे कर रहें कर्म का हिसाब किताब ही मुक्ष्टियों ले जाता है सारे साधु सन्यासी जो हिमाले परवत पर चले जाते दुनिया त्याग देते परिवार त्याग देते सोचिए उन परिवार की कितनी नेगेटिव एनरजी जो इं मजबूती के साथ खड़े होई है और तब इश्वर चाहेंगे तो डेफिनेट्ली आपको भी सही राप पर ले जाकर मुक्ष्टी प्राप्ति होगे थैंक्यू वेरी मच पर बच्पनेटिव